Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो प्रीवियस वीडियो में हमने Feedback Application को कम्प्लीटली क्रिएट किए थे। अभी इस वीडियो में हम इसका आइकन क्रिएट करने वाले हैं। तो आइकन क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको इंटरनेट को कनेक्ट करना होगा। तो मैं इंटरनेट को कनेक्ट कर देता हूँ जल्दी से। इंटरनेट को कनेक्ट करने के बाद हमें सबसे पहले क्रोम में आना होगा। तो मैं क्रोम में आ जाता हूँ। क्रोम में आने के बाद आपको सर्च करना होगा ईजी ऐप आइकन। तो मैं जल्दी से यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ ईजी ऐप आइकन। जैसे हम इजी ऐप आइकन सर्च करेंगे तो हमारे सामने कुछ वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो ये जो आपको फर्स्ट में दिखाई दे रहा है H T T P S easy app icon, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इजी ऐप आइकन का होम पेज ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हो ये ओपन हो चुका है। यहाँ से आपको चूज फाइल करना होगा। ओके, तो जैसे हम चूज फाइल पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ओपन हो चुकी है। तो मैं यहाँ पे चला जाता हूँ फोल्डर ऑफ Feedback Application में एंड यहाँ से जो भी हमारा आइकन था एप्लीकेशन का उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो जैसे हम इसको सिलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे एडजस्ट करने के लिए ऑप्शन आ रहा है। तो हम इसी आइकन को पेस्ट करने वाले हैं। तो यहाँ से मैं सबसे पहले पैडिंग आपको सिलेक्ट करना होगा अपने मर्जी से, जो भी आपको बेटर लगे। तो मैं इसको माइनस थर्टी टू डी पी रहने देता हूँ एंड डाउनलोड बटन पे हम क्लिक करेंगे। तो जैसे हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। तो आपको इस पे क्लिक कर देना है I S plus adaptive app icon पे। तो यहाँ पे जनरेटिंग प्रोसेस शो हो रही है। थोड़ी देर में हमारे फाइल मैनेजर में जो भी आईसी लॉन्चर के आइकन रहेगा वो खुद ब खुद डाउनलोड हो जाएंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे फाइल मैनेजर में हमारे ऐप डाउनलोड हो रहे हैं। ठीक है, तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है इस इजी ऐप आइकन का। तो इस वेबसाइट को मैं क्लोज कर देता हूँ एंड इंटरनेट को मैं डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं क्रोम को क्लोज करूँगा एंड इंटरनेट को मैं डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। अभी हम आ जाते हैं फाइल मैनेजर में, डाउनलोड्स पे क्लिक करेंगे एंड ये जो आईसी लॉन्चर है आपको इसको एक्सट्रैक्ट करना होगा। तो मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ एंड ओके बटन पे हमें क्लिक करना होगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो चुका है। आपको इसको ओपन करना होगा इस फोल्डर को Android एंड ये जितने भी आइकन है mipmap H D P I, M D P I, X double triple X H D P I, ये पांचों भी इसको सिलेक्ट करना होगा। तो मैं इसको कंट्रोल सी कर देता हूँ। आपको प्रोजेक्ट में आ जाना है कोई भी ड्रॉबल में क्लिक करना है, जो भी एक कोई भी इमेज होगी उसको ओपन करना है एंड कंट्रोल प्रेस करके रहना है। ठीक है, तो जैसे हम कंट्रोल प्रेस करेंगे तो हमारे फाइल मैनेजर में ये ओपन हो जाएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ड्रॉबल का फाइल ओपन हो चुका है। आपको रिसोर्स पे क्लिक करना है एंड जो हमने यहाँ पे आइकन कॉपी किए थे यहाँ से, यहाँ पे आपको बस पेस्ट कर देना है कंट्रोल we से। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पेस्ट हो चुके हैं एस डी पी आई, ठीक है, एम डी पी आई, ये सभी आइकन हमें पेस्ट कर दिए। बट यहाँ पे जो पहले के आइकन थे वो भी शो हो रहे हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये पुराने वाले आईसी लॉन्चर को डिलीट करना होगा। तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ जल्दी जल्दी, S D P I, M D P I and same आपको करना होगा एक्स एस डी पी आई को, एंड सेम हमें करना होगा double X S D P I and triple X S D P I को। तो जल्दी जल्दी मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड सभी चीज़ को डिलीट कर लेता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो मैंने सभी इसको डिलीट कर लिया है, जितने भी पुराने आइकन थे उसको। तो अभी आपको क्या करना है, mipmap N A D P I and N A D P I V three three, ये सभी को दोनों चीज़ को डिलीट करना होगा। तो मैं डिलीट कर देता हूँ एंड अभी हम आ जाते हैं हमारे प्रोजेक्ट पे एंड अभी हम जाएंगे मिपमैप में। तो मैं मिपमैप फोल्डर को ओपन कर लेता हूँ। आईसी लॉन्चर पे हम क्लिक करेंगे एंड इसको हम ओपन करके देख लेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो अभी हमारा फीडबैक का एप्लीकेशन का जो भी आइकन हमने सेट किए वो अभी शो हो रहा है। तो अभी मैं रन अप करके दिखा देता हूँ कि हमारा आइकन सेट हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए जल्दी से मैं कनेक्ट कर देता हूँ मोबाइल डिवाइस को प्रोजेक्ट के साथ। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर दिया है। तो अभी मैं रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे सेम यहाँ पे प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा ग्रेडल बिल्ड की। तो हमें ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करना होगा। तो हम वेट करते हैं ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है। यहाँ पे शो हो रहा है Gradle build finish in one minute and यहाँ पे भी शो हो रहा है लॉन्चिंग ऐप आइकन। तो भी आप देख सकते हो हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप लॉन्च हो चुका है एंड यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड भी फिनिश हो चुका है। ओके, तो अभी हम सर्च करेंगे Feedback Application को। तो आप देख सकते हो यहाँ पे Feedback Application में हमारा जो भी आइकन था वो सेट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने ऐप में आइकन को सेट कर सकते हो। एंड अभी हमारा कंप्लीट सीरीज हो चुका है फीडबैक ऐप से रिलेटेड। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना। हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलता है अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।